जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, शनि ग्रह जो कि सबसे मंद गति से चलने वाले ग्रह और हमारे जीवन में कर्म फल दाता की भूमिका निभाते हैं। शनि इस वर्ष पूरे ही वर्ष मकर राशि यानी अपनी राशि में रहने वाले हैं और अभी शनि अस्त भी चल रहे हैं सात जनवरी से। इस पूरे साल में शनि का कोई राशि परिवर्तन नहीं है। शनि ढाई वर्ष तक एक राशि में बैठते हैं और अब शनि मकर राशि में रहेंगे 2022 तक। शनि जो है वो न्यायाधिपति हैं। व्यक्ति को अच्छे कर्म करने पर अच्छे फल देते हैं और बुरे कर्म करने पर बुरे फल देते हैं। शनि का गोचर हो तो शनि का गोचर सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, लेकिन अभी शनि का गोचर नहीं होगा, शनि नक्षत्र का परिवर्तन करेंगे। यानी इस वर्ष 2021 में शनिदेव राशि परिवर्तन की जगह नक्षत्र परिवर्तन के आधार पर अपना प्रभाव छोड़ेंगे। अभी 7 जनवरी से 10 फरवरी तक शनि जो हैं वो अस्त भी हैं। 10 जन 10 फरवरी को शनि उदय होंगे, तब उनका प्रभाव और अधिक होगा। लेकिन अब 22 जनवरी को उनका नक्षत्र परिवर्तन होने वाला है, श्रवण नक्षत्र में प्रवेश करने वाले हैं। अभी तक ये उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में चल रहे थे और सूर्यदेव भी उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में चल रहे हैं, लेकिन 22 जनवरी को ये श्रवण नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे। और श्रवण नक्षत्र का जो स्वामी होता है वो चंद्रदेव होता है, यानी उन पर चंद्रदेव का आधिपत्य होता है। शनि करीब 30 महीनों में अपनी राशि बदलते हैं और जब भी शनि का गोचर एक राशि से दूसरी राशि में होता है तो कुछ राशि वालों पर शनि की साढ़े साती हो जाती है, कुछ पर शनि की ढैया सवार हो जाती है और कुछ पर से खत्म हो जाती है। लेकिन जब इनका जो नक्षत्र है उसका परिवर्तन होता है तब भी काफ़ी प्रभाव देखने को मिलता है। तो अब कुंभ राशि के लोगों के लिए शनि के इस नक्षत्र परिवर्तन का प्रभाव किस तरह से होगा इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी और वीडियो को लाइक भी कर दें। तो दोस्तों, कुंभ राशि की बात कर रहे हैं और कुंभ राशि के लोगों के लिए शनि मकर राशि यानी बारहवें भाव में बैठे हुए हैं। और बारहवां भाव जो होता है ये खर्चे का भाव होता है और साथ में विदेश का भाव भी होता है। विदेश का भाव, विदेश से जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं वो शनि के कंट्रोल में होती हैं और शनि उनके ऊपर बड़ा अच्छा रिजल्ट्स भी देते हैं। बारहवें भाव में अभी शनि अस्त भी हैं और अस्त होने का मतलब है कि तेजहीन हो जाना। तो अभी दस जनवरी, 10 फरवरी तक तो शनि का जो प्रभाव है वो बहुत ही ना के बराबर रहेगा, बहुत ही कम रहेगा, जिससे कुंभ राशि वाले लोगों के लिए खर्चे भी कम हो जाएंगे, धन संचित करने में भी आसानी रहेगी, खर्चों पर नियंत्रण पाएंगे, एक अच्छी बजट योजना बना पाएंगे जिसके तहत वो अपने धन को संचित कर सकते हैं। लेकिन फिर भी इस दौरान कुछ भी जो न्याय के खिलाफ यानी जो गलत चीज़ें हैं उनसे आपको ज़रूर बचना होगा, झूठ बोलने से बचना होगा। और अब 22 जनवरी से जब इनका नक्षत्र का परिवर्तन होगा, श्रवण नक्षत्र में आ जाएंगे, चंद्र के आधिपत्य वाली राशि में, तो चंद्र जो होते हैं वो मन के कारक होते हैं। तो शनि का ये प्रभाव आपके लिए दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानी ला सकता है। दाम्पत्य जीवन से जुड़ी समस्या हो सकती है और ये समस्या कुछ सेहत को लेकर भी रह सकती है। तो सेहत का आपको ध्यान रखना है। सेहत संबंधी अगर कोई भी परेशानी होती है तो आपको समय रहते चिकित्सक से ज़रूर मिलना है। दाम्पत्य जीवन में भी यहाँ स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ हो सकती हैं, लेकिन कुछ चीज़ों के लिए ये शनि का श्रवण नक्षत्र में आना बहुत ही शुभ रहने वाला है। जैसे व्यापारियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो व्यापार से जुड़े लोग हैं उन लोगों को सफलता मिलने के पूरे पूरे योग रहेंगे। इस दौरान आपको यात्रा करने का मौका मिल सकता है और ये यात्रा दूर की यात्रा हो सकती है। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा। उन लोगों के लिए जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में लगे हैं उनके लिए समय काफ़ी अच्छा रहेगा। आप अपनी शिक्षा पर भी ध्यान दे पाएंगे और जो मेहनत आप करते हैं उसका रिजल्ट शनिदेव आपको उसमें कामयाबी के रूप पर देंगे। लेकिन खर्चा 10 जनवरी 10 फरवरी के बाद थोड़ा खर्चा ज़रूर आपका बढ़ सकता है, तो खर्चों पर थोड़ा सा नियंत्रण आप करके चलें, बेकार के खर्चे ज़्यादा रहेंगे और शत्रु सक्रिय हो सकते हैं। ये सब 10 फरवरी के बाद जैसे ही शनि उदय होते हैं तो शत्रु भी आपको परेशान कर सकते हैं, तो इसलिए पहले से ही तैयार रहें। किसी पर भी ज़्यादा विश्वास करने से आपको ज़रूर बचना होगा। इसके अलावा धन निवेश के लिए भी ये समय काफ़ी अच्छा साबित होगा। अगर आप धन निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो 22 जनवरी के बाद आपके लिए बेहद अच्छा समय है। सोच समझ कर लिए गए निर्णय आपके लिए लाभदायक साबित होंगे। इस दौरान आप खर्चे ज़रूर बढ़ सकते हैं, लेकिन आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी। आगे बढ़ने के योग आपके लिए बन रहे हैं। अपने व्यापार का विस्तार आप कर सकते हैं। सोच समझ कर धन खर्च करेंगे तो उतना भारी नहीं होगा। आप संचित भी कर पाएंगे धन को, बचा भी पाएंगे धन को, वरना इस तरह की समस्या आपको परेशान ज़रूर कर सकती है। अब विदेश से जो जुड़े लोग हैं, विदेश से आप व्यापार करते हैं, मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं, या आप विदेश में रहते हैं या विदेश में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छा समय है, क्योंकि शनि कहीं ना कहीं बारहवें भाव में बैठकर विदेश की यात्राओं का योग बनाते हैं, दूर की यात्राओं का योग बनाते हैं। और अगर वहीं सेटल होना चाहते हैं तो उसके लिए प्रयास ज़रूर करें, ज़रूर कामयाबी मिल सकती है आपको। क्योंकि वहाँ अगर विद्यार्थियों के लिए भी बाहर एजुकेशन प्राप्त करने के लिए बहुत अच्छा समय है, करियर बनाने के लिए बहुत अच्छा समय है। तो शनि का प्रभाव काफ़ी हद तक 10 फरवरी के बाद आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। इन लोगों के लिए बस आपको थोड़ा सा ध्यान ज़रूर रखना है। जैसे दाम्पत्य जीवन में आपको अपनी वाणी पर थोड़ा संयम रखना है। जितना संयम रखकर बात करेंगे, धैर्य के साथ बात करेंगे, उग्र नहीं होंगे, उतना अच्छा आपके लिए रहेगा। वरना बेकार की बातों में, बेकार की बहसबाजी में पड़कर आप समस्याएँ उत्पन्न कर सकते हैं। आपका अहम यहाँ आगे आ सकता है और अहम के आधार पर ही आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ समस्याएँ आ सकती हैं। अपनी सेहत का भी ध्यान रखना है और अपने साथी की सेहत का भी आपको ध्यान रखना है। जीवन साथी के स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ देखने को मिल सकती हैं, तो इसलिए विशेष ध्यान रखें, समय पर ट्रीटमेंट आपको ज़रूर कराना है। कुछ शनि के उपाय हैं जो आपको करने चाहिए और आपके लिए तो बहुत हितकर शनि के उपाय साबित होंगे, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी भी शनि ही हैं। तो एक तो आप मंदिर में जाकर शनिवार को शनि मंत्र का जप कर सकते हैं, या आप हर महीने की जो अमावस्या तिथि आती है उस अमावस्या तिथि को गरीब व्यक्तियों को, अंधे व्यक्तियों को या मजदूर वर्ग को अन्न दान कर सकते हैं, वो सबसे अधिक लाभप्रद होता है। इसके अलावा आप गुड़ और चने से बनी किसी भी चीज़ का हनुमान जी को भोग लगा सकते हैं और जितने ज़्यादा हो सके उतने लोगों को उस प्रसाद को बांट सकते हैं। तो ये आपके लिए बड़ा ही उत्तम रहेगा और ये उपाय बड़े कारगर साबित होंगे। शनि मजबूत होगा इससे और आपको उसके रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच सके।